स्वागतम गाइस, हेलो, वेलकम बैक। कैसे हो आप सब? आज गुड मॉर्निंग तो नहीं बोलूँगी क्योंकि ये गुड मॉर्निंग नहीं हो रही है, ये vlog शुरू हो रही है वहाँ से जहाँ पे कल ख़त्म हुई थी। तो हम घर आ गए थे, आप वहीं तक देखे थे। अभी चलो खाना खा लेते हैं सबसे पहले क्योंकि काफ़ी लेट हो चुकी है। अ, मेरी दो फ्लाइट थी आने से पहले और तबीयत काफ़ी ख़राब लग रही थी मुझे। एक बार के लिए लग रहा था कि मैं ना जाऊँ, पर फिर मैंने सोचा तीन दिन छुट्टी है, मैं घर चली जाऊँगी ना, मम्मी के हाथों के खाना खाऊंगी तो मैं ठीक हो जाऊंगी जल्दी। हम लोग खाना खाने के लिए बैठे और मम्मी के साथ में बात कर रही थी, पापा भी थे साइड में, पेनी को भी खाना खिला दिए। अभी तो काफ़ी तेज़ धूप निकली है यहाँ पे, मुझे लगा था थोड़ा ज़्यादा ठंडा होगा, पर मम्मी बोल रही हैं कि हाँ रात को ठंडा होती है, अ, मतलब सुबह भी होती है, पर अभी क्योंकि बहुत तेज़ धूप निकली है अभी तुमको समझ नहीं आएगा। तो पेनी और मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ पे रेस्ट करेंगे। पेनी वाज टू एक्साइटेड और बहुत भागा दौड़ी की, अभी थोड़ी सी थकी हुई है। और फिर हम लोग सो गए थे थोड़ी देर के लिए, पापा भी रेस्ट कर लिए। पापा तो वैसे घर पे थे, वहाँ पे मेरे लिए वेट करे थे, कल रात को ही आ गए थे, दिन भर वेट किए मेरे लिए। मैं आई कुछ इलेवन, इलेवन फिफ्टीन, उसके बाद मैं पैकिंग करके आई हूँ। और मेरा प्लान बहुत कुछ था, पता है, अलग था पूरा। अगर तबीयत सही रहती तो बहुत डिफरेंट होता ये चीज़, पर बिकॉज तबीयत सही नहीं था तो चीज़ें थोड़े डिफरेंट हुए। फिर शाम हो चुकी है यहाँ पे और मैं देख रही हूँ कि मैं अकेली सो रही हूँ, सब कोई सो रहे थे मेरे साथ, सब कोई उठ गए, अपने अपने काम में लग गए थे। अब यहाँ पे तो आने के बाद मेरा ज़्यादा कुछ काम रहता नहीं है, यहाँ पे मोस्टली मैं वो रेस्ट मोड पर आती हूँ कि हाँ मुझे तो यहाँ पे रेस्ट करना है। और देखो मैं पाँच छः महीने में एक बार आती हूँ दो तीन दिन के लिए, तो आपको लगता भी है कि मेरी मम्मी मेरे से काम करवाएगी या करने भी देगी। तो यहाँ पे आके मेरा ज़्यादा कुछ काम रहता नहीं है। इस बार तो मेरा काम ये है कि मुझे अपना ध्यान रखना है और मुझे यहाँ से एकदम जो मेरा हेल्थ थोड़ा सा इश्यूज है वो सब कुछ सही करके जाना है। घर जाके बहुत काम है अभी तो। और फिर क्या करती मैं, फिर मैंने सोचा बेड वेड जो मैं सो रही थी उसको थोड़ा सा समेट लेती हूँ। एंड देन यहाँ पे मेरे भाई आए हैं, मैं भाई के साथ जा रही हूँ थोड़ा सा डॉक्टर के पास क्योंकि ये मुझे नहीं लगता ठीक होगा। तो सबसे पहले मैं मम्मी एक होम्योपैथी डॉक्टर के पास जाने के लिए बोली कि वो बहुत अच्छा मेडिसिन देते हैं तो वहाँ पे चले जाओ। मैंने सोचा कोई बात नहीं, मैं जाके देखती हूँ, छोटा सा ही जगह है और ये ऐसा ही होता है होम्योपैथी डॉक्टर जो होते हैं हमारे यहाँ पे। ये तो मेरे लिए बहुत अच्छा काम करता था पहले, अभी काम करेगा कि नहीं वो तो मुझे पता नहीं, पर मम्मी बोल रही है तो मैंने सोचा नहीं मेडिसिन ले लेती हूँ, क्या पता काम भी कर जाए। इस बार तो थोड़ा ज़्यादा हुआ है और अभी जैसे मैं होम्योपैथी मेडिसिन नहीं लेती हूँ ना, पहले लेती थी तो बॉडी को भी एक आदत था और जल्दी काम करती थी, अभी शायद काम करने में थोड़ा टाइम भी लग सकता है। चलो मैं पापा के दुकान आए हैं हम लोग और दुकान में आके सबसे पहले मैं पीछे गई थी, भाई लेके गया मुझे, बोला कि यहाँ पे ये फिश कुछ कहीं से लेके आए हैं और इसके अंदर बहुत सारे फिशेस है। देख के तो नहीं समझ आ रही है अभी मुझे, पर मैं फिर भी देखने के लिए गई थी। फिर मैं आई यहाँ पे, आने के बाद मुझे थोड़ी सी भूख लग रही थी क्योंकि शाम को कुछ खाई नहीं, मैं ऐसे आ गई थी। और यहाँ पे आके क्रोसो खाई मैं और फिर पापा बोल रहे थे और क्या खाना है। अब क्या होती है कि जब भी ऐसी तबीयत ख़राब होती है ना, आपके थोड़े से टेस्ट भी ख़राब हो जाते हैं और आपको कुछ भी ऐसे भूख लगती भी है पर कुछ खाने का मन नहीं करता। मुझे वैसा ही हो रहा था। मैं यहाँ पे बैठी हुई थी, थोड़ा सा देख रही थी यहाँ पे ये लोग कैसे काम कर रहे हैं। सीसीटीवी भी सामने लगे हैं ना, उस पर भी मैं देख रही थी कि क्या सब काम चल रहा है सब कुछ। जब भी पापा के साथ बात करती हूँ और पापा बोलते हैं मुझे कि हाँ आ जाओ यहाँ पे, यहाँ पे काम करो, यहाँ पे आपका ही है सब कुछ, जैसे मर्जी, जैसे आपको चलाना है। तो यहाँ पे जब मैं बैठी थी ना, मैं खुद को इमेजिन कर रही थी जो पापा कर रहे हैं क्या मैं ये कर सकती हूँ, क्या पापा को हम रेस्ट दे सकते हैं कि हाँ अभी आप रेस्ट करो, बहुत हो गया, हम दोनों संभाल लेंगे। वो चीज़ मेरे दिमाग में चल रहा था और मैं खुद को इमेजिन कर रही थी। As of now to be honest मुझे वो पिक्चर नहीं दिखी और वो विजुअलाइज नहीं कर पाई मैं, तो मतलब अभी समय नहीं हुई है। वैसे भी मेरे पापा को रिटायरमेंट नहीं लेना है। My dad is exactly like me, बहुत वर्कहोलिक है। मेरे पापा को काम करना है और मतलब पापा चाहते हैं तो कि इसको भी और आगे बढ़ाएं, पर अभी हम मना करते हैं कि नहीं बहुत हो गया, अभी बस कुछ ही दिन हुए हैं, अभी यहाँ पे थोड़ा सेटल हो जाओ, आगे तो बढ़ेंगे, पहले स्टेबलाइज होना है ना, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो ये समझाती रहती हूँ मैं पापा को। और कभी कभी ना लगता है कि ये चीज़ हमारे में इनहेरिटेंट है और इसीलिए मुझे भी सुकून नहीं मिलती जब चीज़ें थोड़े स्टेबल हो जाते हैं ना, मुझे ऐसे चुल मचती है कि स्टेबल हो गया अभी और क्या नेक्स्ट क्या कर सकती हूँ, क्या चैलेंज आ सकता है मेरे लाइफ में। तो ये आदत है हम सबके। अभी देखो पापा काम कर रहे थे, हम मैं तो बैठे बैठे देख रही थी। फिर सूप भी पी, पापा बहुत अच्छे से स्वीट कॉर्न सूप बना दिए थे, हाँ, ताकि मतलब गले में थोड़ा सा वो जो प्रॉब्लम हो रही है उसमें भी थोड़ी आराम मिले, और उसके अंदर ब्लैक पेपर भी डाले थे तो उससे भी थोड़ा सा हेल्प हुआ। अभी फिर मैंने कहा कि नहीं बहुत हो गया, अभी चलो मम्मी को परेशान करी होगी पेनी, पेनी को लेके थोड़ा सा घूमने जाना पड़ेगा, कुछ तो करना पड़ेगा, एंड लेट्स गो, अभी चलते हैं करके हम निकल चुके हैं अभी। और पहले भी बता चुकी हूँ बहुत बार कि हमारे दुकान से हमारा घर जो है, अगर आप स्कूटी में या बाइक में आ रहे हो तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ऐसे पाँच मिनट में पहुँच जाते हो। वापस आई यहाँ पे, भाई नहीं इस बार पापा मुझे लेके आए। <laughs> पेनी से भी मिलके जाएंगे। पेनी तो पापा के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड होती है। अब ना थोड़ा थोड़ा ठंडा ज़्यादा लग रही है। सुबह जब आई थी तब तो फील नहीं हो रहा था बिल्कुल भी, पर अभी काफ़ी ठंडा है और थोड़ा सा फॉगी भी है। अभी पापा थोड़ी देर बैठेंगे और पेनी के साथ खेलेंगे। मैं सोच रही थी कि पेनी को लेके थोड़ी देर बाहर जाऊंगी मैं, पेनी को घूमने जाना है, बहुत देर से बोल रही है, मम्मी भी बोल रही है, पर बाहर काफ़ी ठंड है ना, उसके वजह से अचानक से मुझे बुखार आई है ऐसा लग रहा है। एंड यस, मतलब टाइम टाइम पर बुखार आ रही है जो मैं आपको बोल रही थी। अभी मुझे नहीं लगता मैं जा पाऊंगी। खाना खाने का भी बिल्कुल मन नहीं कर रहा था, पर फिर भी मैंने सोचा नहीं खाना तो खाना ही पड़ेगा, मुझे रिकवर करके ही जाना है यहाँ से। अभी तीन दिन छुट्टी है तो तीन दिन टाइम है मेरे पास खुद को रिकवर करने के लिए, इसलिए मैं यहाँ पे खाना तो खा ली हूँ। और फिर मैं सबके लिए वेट नहीं कर पाई आज, नहीं तो मैं पापा के लिए भाई के लिए हमेशा वेट करती हूँ, हम साथ में खाना खाते हैं। I am really sad कि पता नहीं मतलब इतने दिन के बाद आई और देखो तबीयत ख़राब है। एक तरफ से तो सही भी है कि मैं ठीक हो जाऊँगी तीन दिन में, अगर बैक टू बैक फ्लाइट होती और मेरे पास कोई नहीं होता देखभाल करने के लिए, थोड़ा खाना भी बोलने के लिए कि खा लो नहीं तो ठीक नहीं होगा, तो फिर मुश्किल होती है। और इसीलिए अच्छा भी है और बुरा भी लग रहा है। कोई बात नहीं। देखो फिर मैं सो गई थी और सुबह उठी, सुबह भी थोड़ी लेट उठी हूँ। मेरे से पहले सबको ही उठ जाते हैं, पापा तो जल्दी उठ जाते हैं, छः बजे उठ जाते हैं। मम्मी तो रात भर सो ही नहीं पाती, ऐसे बोलती है, पता नहीं कैसे, मैं सोच के ही परेशान हो जाती हूँ कि रात भर कैसे नहीं सो पाते हो आप। पर मम्मी बोलती है पता नहीं क्यों नींद ही नहीं आती है। कभी कभार अच्छे से सोती है पर मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छे से नहीं सो पाती है। उठते ही मम्मी बोली कि कुछ हैवी सा ब्रेकफास्ट करो और उसके बाद मेडिसिन खा लो, नहीं तो ठीक नहीं होगा, और एक बार पेनी को लेकर बाहर जाना ही पड़ेगा मुझे। मम्मी बोल रही है सुबह से मेरे पास बार बार आ रही है और मुझे बार बार बेल्ट की तरफ दिखा रही है, मतलब उसको बाहर लेके जाना है। अब तो मैंने सोचा अच्छा आप चाय बनाओ और ब्रेकफास्ट जो भी करना है मैं करूँगी, हैवी करके ही ब्रेकफास्ट करूँगी। उससे पहले मैं पेनी को एक बार घुमा के लेके आती हूँ। ये जगह तो आपको पता ही होगा, मैं पहले भी जब भी आती हूँ आपको लेके आती हूँ यहाँ पे। तो दिस इज़ लाइक क्या बोले, मतलब गार्डन, गार्डन भी नहीं, हम तो बागान बोलते हैं इसको, जहाँ पे बहुत सारे पेड़ होते हैं। और अब मतलब ये पूरा हमारा भी नहीं है, ये सब सबके है, अलग अलग है, पर ऐसा नहीं है कि यहाँ किसी और के तब जा नहीं सकते, तो हम कहीं पे भी जा सकते हैं। और भाई भी आया था मेरे साथ, भाई अभी वो भी सो के उठा, लेट उठता है क्योंकि सोता भी लेट है, और अभी भाई चला जाएगा फिर रात को आएगा। तो अभी टाइम है पेनी के पास कि भाई के साथ थोड़ा सा मस्ती जो भी करना है उसको कर ले। और अभी ना पूरा आपको ग्रीन दिखेगी हर जगह, जो आपको कल भी मैं बोल रही थी। बहुत टाइम हो गया, पंद्रह बीस मिनट अभी चलते हैं चलो। बारिश तो नहीं हुई अभी, पता नहीं क्यों फिर भी बहुत ज़्यादा ऐसे मडी मडी था और पेनी के पाँव सारे ऐसे गंदे हो गए थे, जाते ही बिस्तर में चढ़ जाती है ना, इसीलिए अच्छे से पाँव धुलाना पड़ेगा और फिर सब कुछ साफ सफाई करके तभी उसको मैं ऊपर जाने दे सकती हूँ, नहीं तो सीधा जाके बिस्तर में चढ़ेगी। अब ऐसे तो अच्छी है, अगर मैं बोल दूँ पहले से तो सुन लेती है, पर हमारे जैसे घर पे ना मतलब घुसते ही हमारा भी आदत है, हम भी बिस्तर में ही बैठ जाते हैं। और यहाँ पे तो हमारे पास वो टेबल वगैरह भी मेरी मम्मी बोलती है कभी कभी, पर समहाउ वो हमें पसंद नहीं है। वो सारी आदतें जो है ना कि नीचे बैठ के अपने हाथों से खाना खाना, और हम तो आजकल पैदल ऐसे चलते भी नहीं है, मतलब खाली पाँव, ये सारी चीज़ें मैं ये सब देख के बड़ी हुई हूँ। और पहले ना इतने सारे बीमारी, ये जो भी स्ट्रेस, एसिडिटी, और फिर मम्मी बोलती है कि सो जाती है फिर भी नींद नहीं आता, ये सारे प्रॉब्लम मतलब कभी नहीं होती थी पहले। अभी मैं बोल तो रही हूँ देखो, फिर भी हम लोग, मैं आई हूँ अभी, मैं भी शायद एक बार ऐसे पैदल नहीं चली विदाउट शूज़। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है पता है ये सारी चीज़ें, और ये सारी चीज़ें मैटर करती है अपने हेल्थ के लिए। हमारे यहाँ पे लोग इतने हेल्दी लाइफ जिए हैं एक समय पर, अभी भी कुछ लोग हैं जो लोग उसको रिटेन करके वैसे ही जी रहे हैं। अब उनको देख के कुछ लोग शायद सोच सकते हैं कि क्या है लाइफ में, देयर इज़ नो प्रोग्रेस और समथिंग, पर you know वो ही लोग हैं जो रिच लाइफ जी रहे हैं। पेनी को लेके मैं वापस आ गई थी। आने के बाद थोड़ा सा नेल पेंट लगाई, पता नहीं क्यों मुझे रेड नेल पेंट लगाने की मन कर रही थी। और ये नेल पेंट जो है ये अभी फ्लाइट पर नहीं लगा सकती, थोड़ा सा डार्क रेड है। फ्लाइट पर ऐसे नॉर्मल रेड अलाउड है, पिंक रेड और न्यूड और maybe that pearl colour which is really pretty, पर मुझे ये वाला लगाना था। फिर मैं मम्मी के पास बैठी हुई थी, मम्मी खाना बना रही थी। खाना मम्मी चूल्हे में बना रही है। मोस्टली विंटर में मम्मी एक बार खाना चूल्हे में बनाती है, ऐसे ही बस मतलब शौक से मम्मी को मन होता है। मैं बोल रही थी आज काफ़ी ज़्यादा धूप है, क्यों जा रहे हो नीचे, ऊपर ही बना लेते हैं। और मम्मी बोल रही है नहीं नीचे चलते हैं, चलो तुम भी चलो अच्छा लगेगा। मैं बैठी हुई थी थोड़ी देर के लिए, फिर मैं वापस आई। वापस आके मैं फिर नहा ली थी। नहाने के बाद थोड़ा सा स्किन केयर कर रही हूँ। आपको वो बेबून दिखे थे जो दीघा में भी दिखे थे ना, वो दिखा रही थी। हमारे यहाँ पे बहुत हर रोज़ ये लोग हर रोज़ के मेहमान हैं और किसी के घर से भी कुछ भी उठा के लेके चले जाते हैं, कोई कुछ बोल भी नहीं पाते। पर फसल भी खराब करते ये लोग, पता है। अब थोड़ा बहुत खाओ दैट्स फाइन, बट then खराब करते हैं, मतलब पूरा खाते नहीं है, थोड़ा थोड़ा खाते हैं और फेंक के चले जाते हैं। फिर मैंगोज खराब करते हैं, वो मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन पर क्या कर सकते हैं। चलो अभी हम यहाँ पे नहा वहा के बैठे हुए थे, मम्मी के लिए वेट कर रही थी कि मम्मी आएगी फिर हम साथ में खाना खाएंगे। भाई नहीं आता है ना, यही मुझे दुख होती है कभी कभी कि भाई क्यों नहीं एक बार पंद्रह बीस मिनट के लिए तो आ ही सकता है खाना खाने के लिए, हम साथ में खाना खाएं। पर भाई वहीं पे खाना खाता है, उसके लिए कन्वीनियंट नहीं लगता कि बस हम आए, और वहाँ पे भी कोई होना पड़ता है हर समय एक्चुअली। तो कोई बात नहीं, हम खाना खा के सो गए थे फिर, और क्या फिर रेस्ट करेंगे, शाम को उठेंगे। पेनी को बाहर जाना था अभी भी, तो सोने को नहीं मांगती है। जब भी मैं ऐसे सोती हूँ ना, उसको बिल्कुल भी मन नहीं करता। और जहाँ पे पापा सोते हैं, पेनी पापा के पास ही जाके सोती है। मैं लेके सोती तो हूँ थोड़ी देर, पर जब भी मैं सो जाती हूँ ना, फिर वो चली जाती है पापा के पास। मैं इसीलिए जाने नहीं देती क्योंकि मेरे पास वो शांत सोती है, पापा और मम्मी के पास जाके वो परेशान करती है, अपने मन मर्जी करती है जो उसको मन करे। पापा तो रेस्ट करते हैं ना इस समय आके दो घंटे, तो मैं नहीं चाहती पापा बॉदर हो जाए, पर सुनती ही नहीं है। फिर पापा बोलते हैं कि छोड़ दो कोई बात नहीं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, अभी मुझे भी आदत हो गया है। यहाँ पे देखो मैं शाम को उठ गई थी और फिर चाय पिए हम दोनों बैठे बैठे। अभी मम्मी के साथ मैं पेनी को लेके जाऊंगी थोड़ा सा बाहर। बाहर आज काफ़ी ज़्यादा ठंड है तो मैंने स्वेटर भी पहन लिया था और मम्मी बोली थी कान में भी बांध लो, तो एक ऐसे ना वो होता है हैंडकरचिफ जो बड़ा वाला, हाँ इसको क्या बोलते हैं, मुझे मफलर तो नहीं है but type of muffler only लड़की लोग पहनते हैं यहाँ पे, पता नहीं कहीं और भी पहनते होंगे कि नहीं। बहुत अच्छा है पता है, शायद देख के लगेगा कि इसमें क्या ठंड कम होगी, पर ये भी काफ़ी अच्छा है। मैं वो पहन भी ली थी क्योंकि मुझे मंकी कैप नहीं पहनना है। <laughs> हमारे पास मंकी कैप भी है, मेरे पापा पहनते हैं, भाई नहीं पहनता। अभी तो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट आ गए हैं, पर पहले वो मंकी कैप पहनते थे सब कोई। That is the best I think. अभी देखो हम निकलने ही वाले थे, मम्मी को मैं कब से बोल रही थी कि पेनी के डैडी निकल चुके हैं, हाफ एन आवर ही लगता है हमारे वहाँ से यहाँ तक आने के लिए। और थोड़ा लेट हो गए हम तो पेनी के डैडी आ गए हैं तो अभी तो नहीं जा पाएँगे, थोड़ी देर के बाद जाएँगे। देखो कितनी खुश हो रही है, रास्ते में ही वो अंदर भी नहीं जाने दे रही है, यहीं पे भागा दौड़ी कर रही है। अभी तो अंदर जाने के लिए मानेगी भी नहीं क्योंकि उसको लगेगा कि हम अभी लेके चले जा रहे हैं उसको और वापस से हम नहीं लेके आएँगे। कभी कभार ऐसा हो भी जाता है, तो वो एक्सपीरियंस है, इसीलिए अपने एक्सपीरियंस से वो जज कर रही है कि नहीं अब चली जाऊँगी तो मुझे दोबारा से नहीं लेके आएँगे। हम बहुत मनाए उसको कि चलो चलो प्लीज़, अभी पापा आए हैं, थोड़ी देर बैठेंगे, थोड़ी देर के बाद मैं ज़रूर से तुम्हारे डैडी जब जाएँगे तब भी तुमको लेके आऊँगी। इतना बोलने के बाद जाके ऊपर आई। मैं मेरे हस्बैंड को बोल रही थी कि आज रुक जाओ, वो यूजुअली नहीं रुकते हैं, उनको रुकना पसंद नहीं है क्योंकि घर पास में है ना, ऐसे हाफ एन आवर में, तो वो खाना खा के चले जाना ही पसंद करते हैं। आज तो खाना भी नहीं खाएंगे, बोले कि खाना भी पैक कर दो और मम्मी के लिए, मैं देवर देवरानी के लिए भी खाना पैक कर दिए थे हम। लास्ट टाइम मैं गई थी उस समय लेके जाना पॉसिबल नहीं हुआ था, तो इसीलिए उस समय से ही मेरे दिमाग में था ये बात कि कभी आएंगे तो खाना पैक करवा के देंगे। और डैडी के साथ साथ हम भी निकल रहे हैं। पेनी को तो जाना ही था, इसीलिए वो एकदम मतलब पाँव उठा के ही थी एकदम कि कब जाएंगे कब जाएंगे देखो। और मिठाई बस खाए और फिर खाना वाना पैक करके पापा को मैंने ऑलरेडी बोल दिया, यहाँ से थोड़ा सा मिठाई वगैरह ही दे दिया था और फिर वहाँ पे पापा खाना पैक करके रखे हैं तो खाना लेके चले जाएंगे। थोड़ी देर जाने के बाद यहाँ पे मेरे हस्बैंड फिर से रुक गए पेनी के साथ बात करने के लिए। और पेनी अभी ना डर रही है, you know why, because of the helmet. Penny को हेलमेट से डर लगता है और समझ नहीं पाती है थोड़ी देर के लिए वो कि अच्छा कौन है। फिर जब थोड़ी देर के बाद देखी कि डैडी है तो फिर पास में गई और फिर निकल गए हम दोनों। अभी हम दोनों नहीं, हम तीनों, पेनी, मैं और मम्मी अभी थोड़ी देर के लिए बैठेंगे यहाँ पे। आपको भी आसपास दिखाती हूँ थोड़ा सा। काफ़ी ज़्यादा ठंड है एज़ कंपेयर टू कोलकाता। मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है यहाँ पे, कंबल ओढ़ने को मिल रहा है, चादर ओढ़ने को मिल रहा है और फिर स्वेटर पहनने को मिल रहा है। अब पता नहीं कोलकाता जाके हमें मिले कि ना मिले, इस बार शायद थोड़ी ज़्यादा ठंड होगी as compare to last year. Last year was such a disappointment. हम कंबल वगैरह सब कुछ निकाल के रखे कि अभी शायद ठंड पड़ेगी, अभी शायद ठंड पड़ेगी, पर ठंड पड़ा ही नहीं है। यहाँ पे फॉगी फॉगी भी हो रहा है थोड़ा सा। अब थोड़ी देर हम खेले और वो लाइट लाना भूल गई थी मैं, पेनी ऐसे ही भागा दौड़ी कर रही थी। लाइट लाते तो बहुत दूर तक वो ऐसे भाग के जाती है, पर मुझे ना कभी कभी डर भी लगता है क्योंकि साइकिल जो होती है बाईसाइकिल, उसमें तो लाइट नहीं होती। बाइक होने से मुझे समझ आता है, बाईसाइकिल हुआ और भाग के गई तो इसीलिए मैंने सोचा नहीं लाइट लेके नहीं जाती हूँ, ऐसे ही दौड़ा के लेके आती। टुडे वाज काली पूजा, तो हमारे यहाँ पे ना काली पूजा के दिन आ, मतलब खाना खिलाते हैं, एक जगह सब कुछ अरेंज करते हैं और सबको एक साथ खाना खाते हैं। ये भी एक अलग मतलब इंजॉयमेंट होती है। This is like a different kind of a fun you know. और मैं एक बार के लिए सोच रही थी क्योंकि बहुत दिन हो गए हैं मैं नहीं आई हूँ और लाइक मुझे थोड़ा सा हेजिटेशन हो रहा था। मैं मम्मी को बोल रही थी कि नहीं मुझे नहीं जाना, मैं पापा जो खाना लेके आएंगे मैं वही खा लूँगी। पर मम्मी बोली कि ऐसा कुछ कोई बात नहीं है, मतलब आप चलो साथ में सबको ही होंगे अच्छा लगेगा। और लिटरली बहुत ही अच्छा लगा मैं यहाँ पे आई और कितने सारे ऐसे बच्चे बच्चे जिनको मैं देखती थी ना वो सारे लोग बड़े हो गए मैं पहचान भी नहीं पा रही थी। मैं पूछ रही थी ये कौन है ये कौन है? और अच्छा लगा बहुत दिन के बाद सबसे मिल के यहाँ पे आए हैं हम अभी थोड़ी देर रहेंगे। पहले हम थोड़े बातें किए हम थोड़ा इधर उधर घूमे और फिर जाके हम लोग खाना खाएँगे। मैं यहाँ पे मतलब I have spend my childhood here और यहाँ पे आने के बाद ना मुझे वो सारे दिन याद आ रहे थे। मैं हमारे यहाँ पे ऐसे छोटे छोटे हर जगह आपको ऐसे काली पूजा होती हुई दिखेगी। अगर मेरी तबीयत सही होती ना, मैं आपको पक्का लेके जाती सच्ची में। और कुछ कुछ जगह है जहाँ पे बड़े भी होते हैं, थोड़ा पंडाल बनाते हैं दुर्गा पूजा जैसे, वो मैं आते समय देख के आई थी और मैं पापा को बोल रही थी कि भाई को एक बार मुझे मेरे लिए छोड़ना, मैं भाई को लेके एक बार जाऊँगी, थोड़ा सा आप लोगों को भी दिखाऊँगी ऐसा सोचा था, पर तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। अभी तो शायद आपको वीडियो में समझ नहीं आती होगी, पर हाँ आज के दिन ना मेरे लिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट था, मेरे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी और गला ऐसा था कि मैं पानी भी पीने के लिए मुझे इतना तकलीफ़ हो रही थी, पर कोई बात नहीं, कैसे भी करके आज का दिन भी बीत गया और फिर हम वहाँ से आ गए थे। वहाँ पे जाके भी एक पेनी के फ्रेंड से मिले, पेनी तो थी नहीं, हम मिल के आए। पहले तो थोड़ा देर भौंक रहा था, फिर मतलब भौंक ही रहा था थोड़ा, पहले जाके थोड़ा सरप्राइज़ हो गया, पहले तो भौंकी नहीं, फिर बाद में भौंक रहा था, हाँ लड़का है वो। और फिर हम वापस आ गए। वापस आके पापा और भाई के लिए हम थोड़ा सा प्रसाद लेके आए थे। पापा और भाई को काफ़ी लेट होगी, हमें पता था इलेवन थर्टी ट्वेल्व ओ क्लॉक तो हो ही जाएगा और इतने देर तक वो लोग रहेंगे नहीं, इसीलिए प्रसाद लेके हम आ गए थे। पापा आए तो पेनी बहुत खुश हो जाती है। देखो सबसे पहले पेनी को पता चल जाता है, बहुत दूर से ही जब भी गाड़ी आती है ना, दूर से ही पेनी को पता चल जाता है कि ये पापा और भाई आ रहे हैं और पेनी ऐसे उड़ जाती है, दरवाजे के पास चली जाती है सबसे पहले। अभी देखो भाई यहाँ पे पेनी के साथ खेल रहा है। और मैं कल से ही देख रही हूँ, जब भी भाई और पापा आ जाते हैं ना, तभी मतलब पेनी ऐसे परेशान होती है और बार बार बोलती है बाहर लेके जाने के लिए। तो मैं सोच रही थी ऐसा आदत तो नहीं है उसका, घर पे तो ऐसा नहीं करती है। तो मैं भाई से पूछ रही थी लास्ट टाइम जब दार्जिलिंग गए थे तब पेनी को यहाँ पे छोड़ के गए थे ना, तो तब तुम लोग क्या मतलब रात को खाना खाने के बाद उसको या तुम लोग वापस आने के बाद, दुकान से वापस आने के बाद उसको लेके बाहर जाते थे? तो फिर भाई इज़ लाइक यस, हम लोग बाहर जाते थे, हम मैं बाहर लेके जाता था उसको, सुसु पॉटी करती थी, फिर घूम के आती थी, थोड़ा खेल के आती थी, इसीलिए उसको ये आदत पड़ा है। तो जब भी भाई और पापा आ जाते हैं ना तो ये एकदम परेशान हो जाती है कि मुझे लेके चलो, मुझे लेके चलो। आज तो हम लोग लेके भी गए हैं, फिर भी परेशान कर रही है कि लेके चलो लेके चलो। अभी देखो ठंड काफ़ी ज़्यादा है, छत पे चलेंगे हम लोग और थोड़ा बहुत जो भी हमारे पास काली पूजा के लिए भाई लेके आया है, वैसे तो ज़्यादा बम वगैरह हम फोड़ते नहीं हैं, अब मुझे डर लगता है बहुत ही ज़्यादा, मुझे नॉइज़ पसंद नहीं है, पर जो भी दूसरे टाइप की चीज़ें हैं ना वो थोड़ा बहुत भाई लेके आया था। उसमें तो ये तो फानूस है, आपको पता होगा, ये हम दो तीन बस छोड़े और बस ज़्यादा कुछ नहीं। पहले बचपन में मैं थोड़ा बहुत करती थी और यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा करते थे, पर इस बार कुछ कुछ इंसिडेंट हुई हैं तो सब कुछ मना है। हर मोड़ पर पुलिस है और चेक कर रहे हैं, कोई भी व्हीकल लेके जा रहे हैं, बैग में कुछ लेके जा रहे हैं तो क्या है। तो ये इस बार ये बहुत ही रेस्ट्रिक्ट कर दिया है एकदम, which is good you know. इतना ज़्यादा ये सब पॉल्यूशन भी क्रिएट करती है, फिर बहुत सारे ऐसे मतलब डॉग्स या जो भी प्राणी होती है जिनको आवाज़ पसंद नहीं है, they get really annoyed and they get really shocked कि क्या हो रहा है all of a sudden. Kolkata में एक इंसिडेंट हुई थी जहाँ पे there was a horse, police का ही था वो, और उसको हार्ट अटैक हो गई है because of the sound. उसके वजह से ना हर जगह रेस्ट्रिक्शन बढ़ा दी है, which is really good. I really appreciate, क्योंकि ऐसा ही होना चाहिए। एक तो ये पैसा खर्च करके पॉल्यूशन बढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, यू कैन डू फानूस एंड ऑन थोड़ा बहुत और बाकी चीज़ें जिससे पॉल्यूशन कम हो, मस्ती के लिए थोड़ा बहुत करो, पर ऐसा भी मत करो कि दूसरे जो बीइंग्स हैं उनको प्रॉब्लम हो या पॉल्यूशन हो जाए बहुत ज़्यादा। ऐसी भी होती थी पता है पहले कि Diwali के नेक्स्ट डे ना कुछ दिखती नहीं थी, ऐसा एकदम धुआं धुआं हो जाता था हर जगह, वैसा भी नहीं होना चाहिए। तो हाँ, थोड़ा तबीयत ख़राब था, पर काली पूजा काफ़ी अच्छी बीती इस बार घर पे। और रात को फिर दूध पी के मैं सो गई थी। ये दूध भी है जो बहुत हेल्प करी है मेरे गले के जो पेन है उसको ठीक करने के लिए। सुबह मैं एक डॉक्टर के पास तो नहीं जा पाई थी, पर कंसल्ट की हूँ एक डॉक्टर के साथ, उन्होंने मुझे मेडिसिन दिए हैं। होपफुली मैं ठीक हो जाऊँगी, एंटीबायोटिक ले रही हूँ तो जल्दी ठीक हो जाऊँगी। चलो गाइज़, आज के vlog को मैं यहीं पे समाप्त करूँगी। मैं मिलूँगी आपके साथ जल्दी। आप अपना ध्यान रखिएगा। आपके काली पूजा कैसे बीते हैं आप वो भी मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अ, मिलती हूँ आपके साथ guys, bye bye, take care.